Hello learners, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम लोग फिर से एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। ये टॉपिक रिलेट करेगा किससे, हमारे हरियाणा से रिलेटेड। हम सबको पता है हमारे हरियाणा का जो है बर्थ कब हुआ है, फर्स्ट नवंबर 1966 को। इसी से रिलेटेड हम लोग देखेंगे क्योंकि हरियाणा में कितने ज़िले हैं, 22 ज़िले हैं। उन्हीं ज़िलों की जो डेट है वही हम लोग देखेंगे क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। चाहे आपका कोई भी एग्ज़ाम हो, HTET का एग्ज़ाम हो, HSC का एग्ज़ाम हो, हरियाणा से रिलेटेड कोई भी एग्ज़ाम जहाँ पर हरियाणा जी के आती है, ये टॉपिक आप सबके लिए उतना ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। चलिए लर्नर स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें, जब हमारा हरियाणा बना तो उस टाइम हरियाणा के कितने ज़िले थे? जब हमारे हरियाणा का गठन हुआ तो कितने ज़िले थे? सात ज़िले थे। ठीक है, हम लोग ध्यान में रखेंगे कितने ज़िले थे लर्नर्स, सात ज़िले। अब वो सात ज़िले कौन कौन से थे ये हमें याद रखना है। सबसे पहले हम ध्यान में रखेंगे जींद, अम्बाला, करनाल, रोहतक, गुरुग्राम, हिसार और महेंद्रगढ़। ठीक है, तो सातों के सातों जिलों के नाम हमें याद रखने हैं। ठीक है, सबसे पहले जींद, अम्बाला, करनाल, हिसार, महेंद्रगढ़, गुरुग्राम और रोहतक। तो ये सातों ज़िले हमारे कंप्लीट हुए। तो अब देख लेते हैं आगे नेक्स्ट ज़िला कौन सा है। तो देखिए सोनीपत का और भिवानी का, इन्हें कब बनाया गया है? 22 दिसंबर 1972 को। तो इन्हें कब बनाया है? दिसंबर में बनाया है। और डेट कौन सी याद रखेंगे हम लोग? 22, ठीक है, 1972। इसके नेक्स्ट बाद हमारा कौन सा जिला बना है? वो है हमारा कुरुक्षेत्र, हमारी धर्मनगरी, जहाँ पर सबसे ज़्यादा मंदिर हमें देखने को मिलते हैं। ठीक है, और जो है इसे कब बनाया गया? ट्वेंटी थर्ड जैन 1973 को लर्नर्स इसे बनाया गया। तो हम ये ध्यान में रखेंगे। ठीक है, अभी तक हम लोगों ने कितने ज़िलों के बारे में डिस्कस कर लिया? दस ज़िलों के बारे में। और अभी हमें टोटल कितने ज़िले डिस्कस करने हैं? ट्वेंटी टू। ठीक है, उसमें से दस हमारे कंप्लीट हुए और बचे सिर्फ और सिर्फ बारह। अब नेक्स्ट देख लेते हैं लर्नर, जो हमारा सिरसा है इसे कब बनाया गया? इसे बनाया गया छब्बीस अगस्त नाइनटीन सेवेंटी फाइव को। ठीक है, इसके बाद कौन सा जिला बना? वो बना है हमारा फरीदाबाद। इसे कब बनाया गया? पंद्रह अगस्त 1979 को। ठीक है लर्नर्स, चलिए आगे देख लेते हैं लर्नर्स। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो पानीपत, यमुनानगर, रेवाड़ी और हमारा कैथल, इसे कब बनाया गया है? 1989 में, फर्स्ट नवंबर 1989। तो ये चार ज़िले एक ही साथ जो है आपको मिल गए हैं, पानीपत, यमुनानगर, रेवाड़ी, कैथल। ठीक है, इन्हें लर्न करने के लिए ध्यान में रखेंगे जो है एक नवंबर 1989 को कौन से ज़िले बने हैं? चार ज़िले बने हैं। कौन कौन से? पानीपत, यमुनानगर, रेवाड़ी और हमारा कैथल, ठीक है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें पंचकुला, तो पंचकुला कब बना है हमारा? 1995 में, फिफ्टींथ अगस्त 1995। पंचकुला को याद रखने का तरीका, पंच इसमें भी पाँच आता है, ठीक है, और ये बना भी कब है? 1995 में, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट बने हैं हमारे दो ज़िले, जिसमें से एक है हमारा फतेहाबाद और दूसरा है हमारा झज्जर। ये कब बने हैं? 15 जुलाई 1997 को, ठीक है लर्नर्स। इसके बाद नेक्स्ट आता है नूह। नूह को हम लोग क्या बोलते थे? सत्यमेवपुरम, ठीक है, जिसका पहले का नाम क्या था? सत्यमेवपुरम। लेकिन इसे जब बनाया तो वो कौन सा ईयर था हमारा? 4 अप्रैल 2005 को। कौन सा जिला बना हमारा? नूह। उसके बाद आता है हमारा पलवल। पलवल जिला कब बना है? 2008 में बना है। कौन सी डेट को? 15 अगस्त 2008 को क्या बना हमारा? पलवल बना। उसके बाद आता है हमारा चरखी दादरी। ये कब बना है? ये 16 नवंबर 2016 को ये सबसे नया जिला बना है हमारा, कौन सा? चरखी दादरी, ठीक है। और इसकी घोषणा कब की गई थी? 18 अक्टूबर 2016 को, लेकिन बना कब ये? 16 नवंबर 2016 को, ठीक है। आप ये दोनों चीज़ें याद रखेंगे क्योंकि कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाता है। ओके लर्नर्स, अब हम लोग देख लेते हैं हरियाणा के ऐसे दो ज़िले, ठीक है, ऐसे दो ज़िले जो बिल्कुल जिसे हम बोलते हैं हार्ट ऑफ हरियाणा, जो किसी के भी साथ अपनी बाउंड्री को शेयर नहीं करते, वो कौन-कौन से दो ज़िले हैं? वो है हमारा एक तो रोहतक, ठीक है, और दूसरा ज़िला हमारा कौन सा है? ये आप मुझे कमेंट में आंसर करेंगे लर्नर्स, ठीक है। इसके बाद अगर हम लोग देखें तो हरियाणा का ऐसा कौन सा ज़िला जिसे दो बार बनाया गया है, तो आपका आंसर क्या रहेगा लर्नर्स? पानीपत, ठीक है। पानीपत को कितनी बार बनाया गया है? दो बार। इसके साथ साथ ही गुड़गांवा को गुरुग्राम और जो नूह है उसे मेवात कहा गया, मेवात को क्या कहा गया? नूह कहा गया। तो ये कब हुआ है? ये हुआ है 12 अप्रैल 2016 को लर्नर्स, ठीक है। ये भी हम लोग ध्यान में रखेंगे। अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि जब हमारे हरियाणा का गठन हुआ तो हरियाणा जो है सेवनटीन्थ नंबर का स्टेट बना। कितने नंबर का? सत्रहवें नंबर का क्या बना है हमारा हरियाणा राज्य बना है। इसके साथ साथ आपको याद रखना है हरियाणा का एरिया, ये तो देखो सबको ही पता होगा, लेकिन अगर किसी को नहीं पता है मैं फिर से बता देती हूँ। चवालीस हज़ार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर स्क्वायर हमारे हरियाणा का क्या है? एरिया है, ठीक है। और अगर ये हम बात करें इंडिया, पूरे इंडिया में हमारा हरियाणा का एरिया जो है वो कितने परसेंट है, तो लर्नर्स हमारा आंसर क्या होगा? 1.34 परसेंटेज, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या रहेगा? 1.34 परसेंटेज, ठीक है। अब अगर आप लोगों से बात की जाए, क्वेश्चन पूछा जाए, हरियाणा जो है अपने जो है सीमा जो है कितने राज्यों के साथ शेयर करता है, तो हमारा आंसर क्या होगा लर्नर्स? पांच राज्यों के साथ शेयर करता है, ठीक है, पांच। अब वो पांच कौन-कौन से हैं? सबसे पहले पंजाब, ठीक है, हिमाचल, दूसरा उत्तरांचल, यूपी, ठीक है, उत्तरांचल, यूपी और राजस्थान, ठीक है। ये चारों जिले जो है, सॉरी पांचों जिले जो है हमें याद रखने हैं। सबसे पहले पंजाब, हिमाचल प्रदेश, ठीक है, उत्तरांचल, इसके बाद हमारा जो है उत्तर प्रदेश के साथ और हमारा राजस्थान के साथ जो है क्या करते हैं, हमारा हरियाणा जो है वो बाउंड्री को शेयर करता है। और ये हमें पता ही है हरियाणा को हम क्या कहते हैं लर्नर्स, गेहूं की कटोरी, ठीक है। हमारे हरियाणा को क्या बोला जाता है, गेहूं की कटोरी, ठीक है लर्नर्स। इसके बाद अगर हम लोग देखें जो, जो हमारा हरियाणा का जो एकमात्र जिला है कौन सा, पंचकुला, वही किसको छूता है, वही हमारे केंद्र शासित प्रदेश जो है चंडीगढ़ की सीमा को क्या करता है, छूता है। ये भी हमें याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा और भी बहुत सारे छोटे-छोटे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो वो मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में डालने वाली हूँ लर्नर्स। और ये जो लेक्चर है ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से हर एग्ज़ाम में कोई ना कोई क्वेश्चन आप लोगों से पक्का पूछा जाता है, ठीक है। तो आप लोग इस वीडियो को ध्यान से सुनिएगा, अगर एक बार में नहीं समझ में आ रही है तो वीडियो को दोबारा से सुनिए। और लर्नर्स अगर आप में से किसी ने मेरी पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लीज़ चैनल पर जाइए और वीडियोस को देखिए। अगर आपको कंटेंट अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जितना पॉसिबल हो सके लर्नर्स प्लीज़ मेरी वीडियोस को शेयर करिए। आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है। ओके लर्नर्स, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो।